Ayesha Singh के नाम के चर्चे काफ़ी ज़्यादा हैं। जब से bigg boss के घर में वाइल्ड कार्ड एंट्री के नाम के किस्से उनके सुनने में आए हैं, क्योंकि Neil और ऐश्वर्या उनके को स्टार पहले से ही शो के अंदर है। सीरियल Ghum Hai Kisi Ke Pyar Mein के डायरेक्टर ने rishi sharma ने बॉलीवुड स्पाई को दिए इंटरव्यू में Ayesha Singh को लेकर खुलासा किया और कहा कि bigg boss ने एक नहीं कई बार उन्हें यहाँ पर शो के अंदर आने की बात कही, लेकिन ayesha ने हर बार शो को ठुकरा दिया। rishi sharma ने बताया कि ayesha का जो नेचर है वो काफ़ी सीधे स्वभाव की है और मेरे मानने से वो शो के अंदर फिट भी नहीं बैठती है। rishi sharma ने यहाँ पर बताया कि जिस तरीके से ऐश्वर्या और Neil है वो काफ़ी एक दूसरे को प्यार करते हैं। शो के दौरान भी उनकी बॉन्डिंग काफ़ी प्योर थी और काफ़ी ऐसा ये कपल था कि मेड फॉर ईच अदर लगता था। लेकिन ये दोनों साइलेंट बॉम्ब है, जब ये लड़ते हैं, गुस्सा होते हैं तो बाप रे बाप। इन्हीं के अपोजिट है Ayesha Singh. Rishi Sharma director ने बताया कि ayesha बिल्कुल विपरीत है, वो काफ़ी शांत है, काफ़ी भोली है, स्ट्रैटेजी बनानी उन्हें आती नहीं है। यही कारण रहा होगा कि उन्होंने bigg boss को करने से इनकार कर दिया, क्योंकि शायद इतनी ज़्यादा शराफत bigg boss के घर में नहीं चाहिए। तो डायरेक्टर की इस इंटरव्यू पे आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में बताएं और सब्सक्राइब करें चैनल Khelo Khelo और भी खबर जानने के लिए।